आप काम कर रहे हो आप किसी के साथ में बाच्चित कर रहे हो दिन में आपको उबास ही आ रही है तो वो अच्छा दिखता नहीं है आपको शर्मिला जैसा महसूस हो सकता है सामने वाले को लगता है कि यह बोर हो गया क्या इसको रूची नहीं कि मैं क्या बोल रहा हूं इसमें तो यह फिर सामने वाले को बुरा भी लग सकता है आपको भी बुरा लगता है आपको भी शर्मिला लगता है क्या अगर इतनी उब आप करेंगे तो डिफिनेटिली आप ये उपासी से मुक्त हो जाएंगे तो हम देखते हैं अभी कारण क्या है एक तो क्या है कि आपको रात को नीन पराबर नहीं हुई और नीन पराबर हुई निये डिस्टब स्लीप है तो दिन भर उपासी आती रहती है नमबर एक मगर वेखनाव चाहित ये और थीट्य तो तबही Secondly है और नमबर तीन जो है वह स्ट्रेस तणाव दिन भर में तणाव है और फिर रात को घहरे नहीं आती नहीं है और फिर रात को भी नीन होती सेantas नहीं件 तो फिर तनाव के कारण आपको दिन में उबासी आते रहती है नम्बर चार दिन में जब आप चल रहे हिल रहे घुमरे इदर उदर तो औक्सिएन की कमी हो रही आपके बोड़ी में और उसके वज़त से उबासी आ सकती है और नम्बर पांच कुछ दवईयां आप ले रहे है अब इसके आखर वा सिरियस कुछ कंडिशन से जिस से आपको वाह से आ सकती है एक है हाट अटेक यह दिदिन में दर्ध में रहा है तो डिफिनिटली लिए हाट अटेक का लक्शन हो सकता है दूसरा है लिवर फेलिवर लिवर की बीमारी तो उससे भी उबास आ सकते तो आपको वह टेस्ट करके लिए नाचे तिसरा है एपिलेपसी मतलब फिट की बीमारी तो अंडरलाइंग कोई शारिक बीमारी तो नहीं है यह भी आपको चेक करने होगे उसके लिए आपको क्या है यह कोई बीमारी अंडरलाइंग नहीं है जैसे हाट का प्रॉब्लम नहीं है लिवर का नहीं एपिलेपसी नहीं है बाकी ऑक्सिजन की कमी नहीं है तभी आपको उबासी आ रही है तो मैं भी आपको आठ टिप्स दे रहा हूं नंबर एक आपने क्या करना है जब प्रिदिंग कर सकते हैं लंबी-लंबी सांस लेना छोड़ना सांस लेना छोड़ना जिससे आपकी जो ऑक्सिजन की कमी है वो ठीक हो सकती है यदि है तो और आपकी उबासी निकल जाएंगे नंबर तीन थोड़ा सा लाफिंग करो जोर से हसो किसके साथ में अर्था अकेले बैट के अधिर दो बोलेंगे क्या होगे इसको तो हसना या किसी से बात करना तो उससे भी आउबासी जा सकती है नंबर चार खड़े रहना है और थोड़ा सा चलना है कई भी है तो थोड़ा सा चलना एधर से उदर तो एक्टिविटी जब आपकरते हैं तो मेटेपालीजम आपका ठीक हो जाएगा और ऊबासी निकल जा सकती है नमबर छे आपकी स्लिप देखो आपकी निन रूटीन में आप शेडूल का पालन कर रहे कि नहीं करें ताइम पर सोना और टाइम पर उठना यदि वो डिस्टर्ब है ताइम पर सोना ताइम पर उठना तो भी आपको प् करना है आठ आपको कुछ दवाईयां हमारे पास में जब बहुत ही ज्यादा जैसा नार्कोलेप्स यह दिन में नीन आ रहे है उबास यह कोई कारण नहीं है तो कुछ दवाईयां है मोड़ाफिनिल जैसी जो हम दवाई देते है एक सुबह खाने के लिए देते है या कर सकते हैं तो आई यह वीडियो जरूर लोगों को शेर करो वासी आना यह बहुत ही कभी-कभी अनकमफटेबल होता है शायने सबने को खुद को अच्छा लगता नहीं है लोगों के ऊपर अपना इंप्रेशन अच्छा होता नहीं मतलब जैसा कोई आप वरक्शॉप में ब सब्सक्राइब करते लाइक करते तो हमारा उत्सा बढ़े जाता है थैंक्यू बेरी मच्छ